आज एक अत्यंत महत्वपूर्ण विषय हम आपके बीच में लेकर उपस्थित हैं, जो विशेष तौर से यू पी ए की और अब इंडिया की चेयरपर्सन, जो हमारी चेयरपर्सन हैं कांग्रेस पार्लियामेंट्री पार्टी की, Shrimati Sonia Gandhi ji, chairperson of the Congress Parliamentary Party, उनके हृदय के बहुत नज़दीक है। गृह लक्ष्मी दुनिया की सबसे बड़ी महिला डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम की आज हम शुरुआत कर रहे हैं। एक करोड़ पैंतीस लाख घरों की महिला मुखियाओं के खाते में कर्नाटक की कांग्रेस की सरकार हर महीने दो हजार रुपया डालेगी। भाजपा निर्मित महंगाई पर, मोदी निर्मित महंगाई पर कर्नाटक और कांग्रेस, कर्नाटक की महिलाओं और कांग्रेस का ये सबसे बड़ा वार है। साथियों, आज कांग्रेस पार्टी देश और दुनिया में एक नया इतिहास रचने जा रही है। कर्नाटक में आज शाम को पांच बजे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सरकार गृह लक्ष्मी कांग्रेस गारंटी स्कीम की शुरुआत करेगी। जैसा मैंने कहा, ये देश और दुनिया की सबसे बड़ी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम है महिलाओं के लिए। कर्नाटक चुनाव से पहले कांग्रेस अध्यक्ष श्री मल्लिकार्जुन खड़गे और हमारे नेता श्री राहुल गांधी जी ने महंगाई से लड़ने का आह्वान किया था। चुनाव पूर्व विपक्ष के नेता और मौजूदा मुख्यमंत्री श्री सिद्धारमैया, प्रदेश कांग्रेस के उस समय और आज के अध्यक्ष और आज के उप मुख्यमंत्री श्री डी के शिवकुमार और कांग्रेस के नेता और हर कार्यकर्ता ने उस आह्वान को मीनिंगफुली ट्रांसलेट करने का वादा किया था और उस वादे का नाम था गृह लक्ष्मी। बगैर जाति देखे, बगैर धर्म देखे, हर महिला मुखिया जो परिवार की है उसके खाते में हर महीना दो हजार रुपया ट्रांसफर होगा। हमने वो उस आह्वान को व्यापक तौर पर लिया। असल में हम वापस कर्नाटक की महिलाओं के पास गए, सैंपल के तौर पर देश की महिलाओं का रुख भी किया और उनके ओपिनियन, उनकी राय भी ली और सब महिलाओं ने सबसे पहले हमें बताया कि मोदी जी द्वारा चार सौ रुपए का जो गैस सिलेंडर कांग्रेस देती थी अब साढ़े ग्यारह सौ रुपए का हो गया है, वो उनकी सबसे बड़ी पीड़ा है।
महिलाओं ने हमें बताया कि दो सौ रुपया का खाना पकाने का तेल खरीदना असंभव है। महिलाओं ने हमें जोर से कहा कि डेढ़ सौ और दो सौ रुपए किलो की दाल ने अब उनकी प्लेट से, उनकी थाली से, उनके घर से दाल को लगभग गायब कर दिया है। महिलाओं ने बताया कि खाने पीने की हर वस्तु, वो दूध हो, दही हो, पनीर हो, उसे खरीदना असंभव होता जा रहा है। ऐसे में उनसे चर्चा कर हमने पूछा कि कल्याणकारी सरकार क्या मदद कर सकती है, तो उन्होंने कहा कि इस प्रकार की स्कीम का गठन करिए कि जिससे हर महीना हमारा बजट चलाने में हमें मदद मिल सके। तो गृह लक्ष्मी स्कीम को फॉर्म किया गया। मोदी सरकार ने घर का बजट बिगाड़ने में तो कोई कमी रखी नहीं, उसके साथ साथ दूध पर, दही पर, पनीर पर जी एस टी और लगा दिया और खाने पीने की हर वस्तु पर। और आप सब, क्योंकि साधारण मध्यम वर्ग हम सब परिवारों से आते हैं, तो आपने देखा होगा आजकल तो मैगी के और बिस्कुट के पैकेट से भी दस दस बीस बीस ग्राम चोरी हो गया। कीमत वही है, पर मोदी निर्मित महंगाई में कीमत वही, पैकेट का वजन कम, बिस्कुट के पैकेट का वजन भी कम। आज ये हालत देश की है और इसीलिए हमने इस स्कीम का को चलाने का निर्णय किया। कांग्रेस की सरकार का प्रदेश के लोगों ने गठन किया। आज ये स्कीम लॉन्च हो रही है। इसके कुछ मुख्य बिंदु हैं जिनकी चर्चा मैं करूंगा। पहला, ये दुनिया की सबसे बड़ी महिला डी बी टी स्कीम है, गृह लक्ष्मी, और हर घर की महिला मुखिया को दो हजार रुपया मिलेंगे। Income tax slash G S T वाले परिवारों को छोड़कर ना कोई जाति देखी जाएगी, ना धर्म देखा जाएगा, हर परिवार को मिलेगा, ना A P L ना बी पी एल, कोई इसके अंदर डिवीजन नहीं है। So it's a unique scheme in its own way. Number two, गृह लक्ष्मी का पैसा पंद्रह से बीस अगस्त के बीच, तीस दिन रजिस्ट्रेशन के होंगे आज से, और उसके बाद गृह लक्ष्मी का पैसा रजिस्टर्ड महिलाओं के खाते में पंद्रह से बीस अगस्त से जाना शुरू हो जाएगा। पर रजिस्ट्रेशन खत्म नहीं होगा एक महीने में, ये निरंतर पूरे साल चलने वाली प्रक्रिया रहेगी। नंबर तीन, इस साल गृह लक्ष्मी का बजट अठारह हजार करोड़ रुपया रखा गया है, क्योंकि लगभग आधा साल चला गया है। और इस साल एक करोड़ ग्यारह लाख महिलाओं को गृह लक्ष्मी स्कीम का फायदा मिलेगा, यानी हर महीने खाते में दो हजार। और अगले साल तक हमारा यह अनुमान है कि गृह लक्ष्मी की लाभान्वित महिलाओं की संख्या एक करोड़ पैंतीस लाख हो जाएगी और हर साल तीस हजार करोड़ रुपया कर्नाटक की महिलाओं के खाते में सीधा ट्रांसफर होगा।
आपकी जानकारी के लिए मैं बताना चाहता हूं कि कर्नाटक में एक करोड़ अट्ठाईस लाख राशन कार्ड ऐसे हैं जहां पहले से ही घर की मुखिया महिला को दिखाया गया है, जो अच्छी बात है, तो इनको तो ऑटोमेटिक मिल ही जाएगा और और जो महिलाएं रजिस्टर कराएंगी उन्हें भी मिलेगा। नंबर चार, आप मुझसे पूछ सकते हैं कि इन्हें मिलेगा कैसे? तो आज से गृह लक्ष्मी का रजिस्ट्रेशन विधानसभा से विधानसभा से कर्नाटक की हम शुरू कर देंगे और कल से ही सात हजार सेंटर्स हैं कर्नाटक में। गांव में जो सेंटर हैं उनको बोलते हैं, सरकार के सेंटर हैं बापूजी सेवा केंद्र, और जो शहरों में सेंटर हैं उन्हें बोलते हैं कर्नाटका वन, और बैंगलोर में सिर्फ उन्हें बैंगलोर वन का नाम दिया गया है। तो उन सात हजार सेंटर पर कोई भी महिला जाकर अपने कागजात दिखाकर रजिस्ट्रेशन।